Hi friends, welcome back to Education India. तो आज के इस वीडियो में आप सभी को बताएंगे कि Rajasthan Police Constable भर्ती 2022 का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, यानी कि जो लाखों अभ्यर्थियों का इंतजार हो रहा है रिजल्ट को लेकर, वह इंतजार कब खत्म होगा, इसकी डेट आज के इस वीडियो में बताएंगे। इसी के साथ ही आप सभी को ये भी जानकारी देंगे कि Rajasthan Police Constable भर्ती 2022 की कट ऑफ क्या रहेगी, यानी मेरिट कितने अंकों तक जाएगी। तो ये पूरी जानकारी जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखें, लेकिन वीडियो देखने से पहले आप Education India को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दे। तो चलिए अभी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप सभी को बताते हैं कि Rajasthan Police Constable भर्ती 2022 का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, किस दिन डिक्लेयर किया जाएगा। तो विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स और अखबारों के हवाले से कहा जा रहा है कि आप सभी का रिजल्ट इसी सप्ताह जारी किया जाएगा, यानी कि जुलाई के आखिरी हफ्ते में ही आप सभी को अपना रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। वहीं हमारी माने तो आप सभी को अपना रिजल्ट 30 जुलाई को देखने को मिलेगा, इसकी पूरी पूरी संभावना बन रही है। वहीं बात करते हैं कट ऑफ की, तो यहां पर दोस्तों इस साल पेपर का लेवल काफी हाई लेवल का देखने को मिला था, यानी काफी टफ कंडीशन में देखने को मिला था और इसी वजह से कट ऑफ डाउन रहने का अनुमान जताया जा रहा है। यहां पर दोस्तों अभ्यर्थियों की ओर से भी कहा जा रहा है कि इस साल यहां पर मेरिट काफी डाउन रह सकती है। वहीं बात सीधी कर लेते हैं कट ऑफ कितनी रह सकती है। तो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ इस साल रह सकती है 95 क्वेश्चन तक, यानी 95 क्वेश्चन तक। वहीं ओबीसी कैटेगरी की कट ऑफ इस साल रह सकती है 90 क्वेश्चन तक, यानी कि 90 क्वेश्चन तक। वहीं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की कट ऑफ रह सकती है इस साल 85 क्वेश्चन तक, यानी कि 85 क्वेश्चन तक। वहीं एससी कैटेगरी की कट ऑफ इस साल रह सकती है 82 क्वेश्चन तक, यानी कि 82 क्वेश्चन तक। और एसटी कैटेगरी की कट ऑफ इस साल रह सकती है 78 क्वेश्चन तक, यानी 78 क्वेश्चन तक। और इस प्रकार से इस साल मेरिट रह सकती है, यानी कट ऑफ रह सकती है। यहां पर दोस्तों इस साल इस प्रकार कट ऑफ रहने का अनुमान सामने आ रहा है। वहीं आप सभी को बता दें कि इस साल 5 गुना बच्चों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, यानी कि भर्ती के पदों के 5 गुना बच्चों को जो है फिजिकल में सिलेक्शन दिया जाएगा। आप सभी को बता दें कि यहां पर इस साल भर्ती है 4438 पदों पर। ऐसे में यहां पर दोस्तों 22,190 बच्चों को यहां पर फिजिकल के लिए बुलाया जा सकता है, इसकी उम्मीद है। तो इस प्रकार दोस्तों ये Rajasthan Police Constable के रिजल्ट को लेकर और कट ऑफ को लेकर पूरी जानकारी है। और आप सभी को बता दें कि आप सबसे पहले अपना Rajasthan Police Constable का रिजल्ट चेक कर पाएंगे Education India live dot com पर जाकर। तो इस प्रकार ये पूरी जानकारी थी। यदि आपको ये पूरी जानकारी अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दे। तो आप सभी का वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।